साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग। आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर मैं डिस्कस करूंगा। अभियोजन स्वीकृति Sanction Authority से जिरह करते समय किन बिंदुओं पर हमें नज़र रखनी है। मैं आपको वो बाज बना दूंगा कि धरती पर उसे उसका शिकार दिखता है और आपको आपका गवाह का वीक पॉइंट दिखेगा। आज ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है अगर आपने बताए गए कंसेप्ट्स को समझ लिया। साथियों, जब भी हम जिरह करते हैं तो हमें जिरह का कंसेप्चुअल पार्ट समझ में आता ही नहीं है कि हम जिरह में करें क्या, हम जिरह में पूछें क्या और क्या तैयारियां करें कि हमें ऑप्टिमम रिजल्ट्स कोर्ट में मिल जाए। साथियों, एक छोटी सी बात समझ लो, एक छोटी सी बात, एक मोटिवेशन बात भी आप समझ लो। मैं वीडियो को शुरुआत कर रहा हूं, उससे पहले आपको मुझे मोटिवेट करना भी ज़रूरी है कि सिकंदर हालात के आगे नहीं झुकता, सिकंदर हालात के आगे नहीं झुकता, तारा टूट भी जाए तो जमीन पे आके नहीं गिरता। अरे गिरते हैं हजारों दरिया समुंदर में, पर कोई समुंदर दरिया में नहीं गिरता। anti corruption का मुकदमा है, Sanction Authority से लड़ाई लड़ रहे हो, प्रश्न पूछ रहे हो, दिल में रखना जोश और प्रश्न पूछना, सफलता आपके हाथ में होगी। लिख के रख लेना, लिख के रख लेना। पर यहां पर एक बात कह दूं कि जोश तभी मजबूत होगा जब तैयारियां अच्छी होगी। Over confidence is totally fatal for you, but confidence could lead you to win, to succeed the battle ground. घबराओ मत, लड़ना सीखो। सेक्शन 19 PC Act की ओर आपका ध्यान दिलाऊंगा। स्पेसिफिक प्रोविजन है कि कुछ धाराओं में जिनका ब्यौरा उस सेक्शन में दिया गया है, कार्रवाई या अभियोजन चलाने से पहले स्वीकृति चाहिए, परमिशन चाहिए। स्वीकृति नहीं मिली, परमिशन नहीं मिली, मामला नहीं चलेगा। एक बात जो है आपको नोट रखनी होगी, एक बात जो है आपको समझनी होगी। साथियों, यहां पर एक बात जो है आपको समझाना चाहूंगा कि जो व्यक्ति पद से रिमूव करने के लिए सक्षम है, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट का है, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट का है, या ऐसा कोई व्यक्ति जो उनसे पावर ड्राइव कर रहा है in consequence of the business rule, he is the person competent to give the sanction. मैंने ऐसे कई मामले भी रिसेंटली देखे हैं कि जहां पर सैंक्शन उप व्यक्तियों के द्वारा दी गई है, वो ना तो मूल एक्ट में, ना ही किसी अधिनियम में, ना ही किसी उपनियम में, ना ही किसी रूल्स एंड रेगुलेशन में, ना ही किसी बिजनेस रूल्स में ऑथराइज्ड है to remove the concern person. तो आपको नियमों की जानकारी तो कलेक्ट करनी ही पड़ेगी। आरटीआई का उपयोग करेंगे ना हम, जानकारी लेंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, एसीबी और Sanction Authority के बीच क्या-क्या कॉरेस्पॉन्डेंस है, ये जानकारी भी आपको लेनी होगी। पॉइंट is that ACB कई बार पत्राचार करती है Sanction Authority से और ये कहती है कि हमने इस केस में चार्जशीट पेश करने का निर्णय लिया है, सैंक्शन जारी कीजिए, अगर आप नहीं करेंगे तो आपके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जाएगी। कानून ये कहता है कि Sanction Authority को अपना माइंड अप्लाई करना है इन द इंडिपेंडेंट मैनर।
Without being influenced by any pressure. होता क्या है कि रूटीन में फाइलें आती है, रूटीन में सेंड होती हैं, रूटीन में ही निकल जाती हैं, तो वहाँ माइंड अप्लाई नहीं हुआ। तो ये कॉरेस्पॉन्डेंस हमारे हाथ लग गया आरटीआई में, तो हमारे लिए बेनिफिशियल हो गया। तीसरी इंपॉर्टेंट बात समझ लो कि कई बार ड्राफ्ट सैंक्शन भी भेजते हैं और कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ सज्जन पुरुष उसी ड्राफ्ट सैंक्शन को रीटाइप कराकर कॉमा खड़ी पाई तक की स्थितियाँ भी वही होती है, सैंक्शन जारी कर देते हैं। अगर आरटीआई में डॉक्यूमेंट ले लिया, जीत निश्चित है, नोट कर लेना। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आप अपना ज्ञापन, अपना मेमोरेंडम Sanction Authority को दीजिए। अगर आपके पास ऐसे तर्क हैं जिसके आधार पर आप ये कह सकते हैं कि आपको झूठा फंसाया गया है, जब Sanction Authority कोर्ट में खड़ी होगी तो यही डॉक्यूमेंट आपके डिफेंस का आधार बनेंगे। अगर ये डॉक्यूमेंट के लिए आपने प्रॉपर कोर्स में जाकर अप्लाई कर लिया, प्रॉपर कोर्स में जाकर अपना अभिवे-, अभ्यावेदन या अपना मेमोरेंडम दे दिया, डेफिनेटली आप मान के रखना Sanction Authority को पसीने आएंगे। हम कई बार पूछते भी हैं कि आपको अभी उसका जो है मेमोरेंडम मिला, आपने क्यों नहीं कंसिडर करा? वो कहते हैं कि साहब हम बाउंड नहीं है, कहाँ लिखा हुआ है? वो हवाला देंगे उन कानूनों का, उन कानूनों का जिसमें यद्यपि उनके हिसाब से ये लिखा गया है कि आप कंसिडर मत कीजिए, पर अगर आप भेज रहे हैं तो कंसिडर क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि उनको ये पता है कि आप भेजेंगे नहीं तो उनको बहुत जल्दी रहेगी सैंक्शन जारी करने की। तो इस बात का जो है विशेष ध्यान रखें कि जब भी ट्रैप कार्रवाई हो रही है, immediately after getting the bail आप अपना मेमोरेंडम जो है सबमिट कीजिए। इसके अलावा जो कॉरेस्पॉन्डेंस है उनके बारे में जब आप प्रश्न पूछेंगे, इसके अलावा उनकी एलिजिबिलिटी के बारे में आप जो है प्रश्न पूछेंगे, उनकी कंपिटेंसी के बारे में आप जो है प्रश्न पूछेंगे, तो वहीं पर उनको घबराहट होगी। और ये भी स्थिति है कि वो ये कह दें कि हमने फाइल का अवलोकन किए बगैर इन द मैकेनिकल वे जो है सैंक्शन जारी कर दी। हो सकता है कि ये स्थिति भी जो है निकल के आ जाए। तो घबराए नहीं, होमवर्क पूरा करें, उसके बाद इसी होमवर्क की लाइट में जो आपका एक अच्छा डिफेंस है क्वेश्चन जो है पुटअप करें, क्योंकि ये डिफेंस जो है ये प्राइमरी एविडेंस है, ये डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल है। और सेक्शन 64 इंडियन एविडेंस एक्ट का आप इस बारे में जाकर जो है पढ़ सकते हैं। तो घबराए नहीं, मोटिवेट रहें, अपना युद्ध अभ्यास के समय आप अपने हथियार जो है तैयार रख लें और लड़ाई के लिए जो है वो तैयार हो जाएं। तो साथियों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर कर देना। साथियों मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।